मिलिए vyomamitra से। पहली झलक में इन्हें देख अच्छे से अच्छा भी गच्चा खा जाए। शक्ल सूरत के साथ साथ हाव भाव भी बिल्कुल इंसानी। vyomamitra तैयार है अंतरिक्ष में उड़ान भरने के लिए।
Hello everyone, I am Vyomamitra, the prototype of the half-humanoid, being made for the first unmanned Gaganyaan mission. I can monitor crew module parameters, alert you, and perform life support operations.
Vyomamitra असल में एक half humanoid robot है, जिसे isro gaganyaan की उड़ान से पहले अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी कर रहा है। ये रोबोट ढेरों खूबियों से लैस है, जो अंतरिक्ष में जाकर परिस्थितियों का बारीकी से अध्ययन करेगा और अपनी रिपोर्ट isro को भेजेगा। vyomamitra का मुख्य काम अंतरिक्ष में मानव शरीर की गतिविधियों का अध्ययन करना होगा। ये बातचीत करने में सक्षम है और लोगों के सवालों के जवाब भी दे सकता है। ये मनुष्यों की पहचान भी कर सकता है।
I can monitor crew module parameters, alert you, and perform life support operations. I can mimic all crew activities like switch panel operations, ECLSS functions, etc. I can also be your companion, can converse with the astronauts, recognize them, and can also respond to their queries.
अंतरिक्ष में जाने वाले यात्रियों की आवाज और गतिविधियों की ये नकल भी कर सकता है। इसे खास तौर से अंतरिक्ष मिशन की जरूरत के हिसाब से तैयार किया गया है, इसीलिए ये सिर्फ आगे और बगल में ही झुकने में सक्षम है। इसके पैर भी नहीं हैं, इसीलिए इसे half humanoid robot कहा गया है। जब इसे अंतरिक्ष में भेजा जाएगा तब ये वहां पर कई एक्सपेरिमेंट्स करेगा और isro के कमांड सेंटर से पूरी तरह से संपर्क में रहेगा। gaganyaan की तैयारी में isro पूरी शिद्दत के साथ जुटा है। मानव रहित मिशन के लिए उसने 2022 का लक्ष्य तय किया है। इसी उड़ान के लिए अब vyomamitra भी बेकरार है।